नमस्कार दोस्तों, स्वागत है प्रॉपर्टी के फिर से एक नए वीडियो में। आज हम आपके लिए बेहद ही शानदार, बेहद ही पटना के बहुत ही शानदार लोकेशन में एक पेंट हाउस दिखाने लाए हैं दोस्तों। ये पेंट हाउस फ्लैट है जो बिल्कुल ऑन रोड 60 फीट के मेन रोड gola road पे। जी हाँ, इसका लोकेशन की बात करें तो पटना का एग्जैक्ट gola road में ऑन रोड Bailey road से सटे हुए gola road में ऑन रोड ये आपको पेंट हाउस हम देने जा रहे हैं। ये 2800 स्क्वायर फीट का पेंट हाउस है। जी सही सुना आपने दोस्तों, बिल्कुल 2800 स्क्वायर फीट का ये पेंट हाउस आपको मिलने जा रहा है। बेहद ही कम प्राइस में आपको ये पेंट हाउस हम देने जा रहे हैं दोस्तों। वीडियो पूरा अंत तक देखिएगा, पूरी जानकारी दे दी जाएगी। और जमीन मकान फ्लैट का वीडियो देखते रहने के लिए वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का बटन है, काइंडली सब्सक्राइब कर दें। जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों, पूरा फर्निश करा के आपको पेंट हाउस मिल रहा है। एज it is condition में आपको ये मिलेगा दोस्तों। बिल्कुल नया ये पेंट हाउस है, बिल्कुल रोड पे मिलने जा रहा है। जैसा मैंने बताया 2800 स्क्वायर फीट का पेंट हाउस है। देखिए बेड वगैरह का, वार्डरोब वगैरह का काम पूरा तरीके से करा के आपको मिलेगा। फॉल सीलिंग वगैरह पूरा करा के मिलेगा। ये उसी तरीके से ये बेडरूम मैं आपको दिखला रहा हूँ, इसमें देख सकते हैं पूरा टीवी कैबिनेट बना हुआ है। चलिए वॉशरूम आप देखिए, ऑलमोस्ट एक रूम के बराबर, जी देख सकते हैं, ऐसा बाथरूम आपने नहीं देखा होगा। बिल्कुल ऑलमोस्ट एक रूम के बराबर हम आपको एक बाथरूम दे रहे हैं। ये 2800 स्क्वायर फीट का पेंट हाउस है दोस्तों। इसके फेसिंग की बात करें, इसमें दो फेसिंग है दोस्तों। एक फ्लैट में आपको नॉर्थ फेसिंग खुलेगा और एक आपको ईस्ट फेसिंग से खुलेगा। दो रास्ते हैं इस फ्लैट के। चलिए हम बाहर का आप, आपको देखिए, ये आपका पर्सनल टेरिस हो गया। देख सकते हैं कितना बड़ा, लगभग 600 स्क्वायर फीट का ये पर्सनल टेरिस आपको मिलने जा रहा है। ये थ्री बी एच के का पेंट हाउस फ्लैट है दोस्तों। इसमें आपको तीन बाथरूम भी मिलेगा। जी सही सुना, बिल्कुल ऑन रोड ये पेंट हाउस आपको मिलने जा रहा है। स्कूल, मार्केट्स, मॉल, बैंक्स आपको मात्र चंद कदम की दूरी पे है। बिल्कुल ऑन रोड सारी सहूलियतें की चीज़ें आपको मिलेगी। सेंट कैरिन स्कूल से पहले ये पेंट हाउस है दोस्तों। देख सकते हैं क्वालिटी ऑफ वर्क बहुत ही प्रीमियम है। सारे क्वालिटी प्रीमियम ब्रांड यूज्ड है पूरे फ्लैट में। ये इस रूम का आप देख सकते हैं व्यू। इसमें भी आपको अटैच बाथरूम और अटैच बालकनी आपको मिलेगी। पूरा बेड वगैरह सारा काम इसमें भी कराया गया है। बहुत अच्छा फ्लैट है दोस्तों। ये मैं बता दूं, ये फिफ्थ फ्लोर पे सिचुएटेड ये पेंट हाउस में है, मिलने जा रहा है आपको, बिल्कुल Bailey road से नज़दीक में। देखिए ये बालकनी भी ऑलमोस्ट कितनी बड़ी है, सारा अटैच वॉशरूम इसमें भी बना हुआ है। चलिए अब हम इसके प्राइस की बात करते हैं। इसका जो ऑल इंक्लूसिव 2800 स्क्वायर फीट का जो प्राइस है दोस्तों, वो मिलने जा रहा है आपको एक करोड़ पाँच लाख। जी हाँ, सही सुना आपने, मात्र एक करोड़ पाँच लाख में ये आपको फ्लैट मिलने जा रहा है। इसलिए दिए गए नंबर पर संपर्क करें और विजिट करें।